दोस्तो अपने स्क्रीन पर आप जो ब्रीज देख रहे हैं ये फ्रांस या जापान में नहीं बलकि भारत में मौझूद है ये समुन्दर के ऊपर मौझूद भारत का पहला वर्टिकल लिप्ट रेलवे ब्रीज है ये नजारा हर किसी को हरान कर देता है कि क्या सच में भारत म ऐसा ब्रीज मौझूद है तो आजके सी वीडियो में हम जानेंगे कि ये ब्रीज कहाँ पर है इससे किस राज में बनाया गया है इसका नाम क्या है इसका टोटल बलट कितना है क्या ये ब्रीज ओपरेशनल हो चुका है या इसका निर्मान कार अवी भी जा रही है नमस्कार रेल विकास नेगम लिमिटेट के द्वारा 535 कोल रुपीजे की लागत से बनाया जा रहा है जो कि पुराने पंबन ब्रीज के पेरलल होगा नय पंबन पुल का 90% काम पुरा हो चुका है साल 2019 में प्राइमिस्टर मोधी ने इसके दार सिला रखी थी और तबी से इसका निर्मानकार जारी है नय पंबन ब्रीज को इस तरह से डिजैन किया गया है कि फ्यूचर में डवल रेलवे ट्रैक और इलक्रिफिकेशन का काम किया जा सके आपको बता देगा इस कि इस ब्रीज की लंबाई 2 किलोमिटर से ज़ादा होगी इसमें 18.3 मीटर लंबा गाडर और 99 स्पैन होगा इस ब्रीज की सबसे बड़ी खासियत इसका वर्टिकल लिप्ट है जो की नावो को असानी से ब्रीज के नीचे से गुजरने में मदद करेगा इस वर्टिकल लिप्ट स्पैन में एक इलेक्ट्रो केमिकल कंट्रोल इंटर लॉक और ट्रेन कंट्रोल सिस्टम लगाया गया है सिपिंग ट्रैफिक को पास करने के लिए ट्रेन को रोग दिया जाएगा और जहाजों के गुजरने के लिए नेविगेशनल इस पैन उपर की ओर बढ़ेगा फिर सीप के दुसरी ओर जाने के बाद इससे वापस नीचे लाया जाएगा और फिर ट्रेन को रास्ता दिया जाएगा यहाँ आपको बता देगा इसकी यह ब्रीज पुराने पंबन ब्रीज से 3 मीटर ज्यादा उचा है पुराने पंबन ब्रीज को सेजर इसपैन के जर्ये मैनिवली ओपरेट किया जाता था सेजर इसपैन 61 मीटर का स्टील ट्रस है जो नावो के गुजरने के लिए 81 डिगरी तक खुलता है लेकिन लंबे समय से उपरेट होने के कारण अब यह जर्जर हो चुका है पहले इस पुराने पंबन ब्रीज को नेरो गेज के लिए डिजाइन किया गया था और 2007 में से ब्रॉड गेज में अपग्रेड कर दिया गया हलाकि अभी यह चालू नहीं है ब्रीज में लगे सेंसर के रेडर अलर्ट भेजने के बाद निसम्मल 2022 से ही इस ब्रीज पर रेलवे सेवा रुग दिया गया है बताया जा रहा है कि फुराना पंबन ब्रीज 1914 में खोला गया था जो कि भारत का पहला समंदुरी पुल था लेकिन अब कुछी मैनों में नया पंबन ब्रीज ओप्रेशनल हो जाएगा तो भारती रेलवे का ये जो ब्रीज नमर 346 है ये रिटार हो जाएगा यहां तक कि रेलवे इस पूल को नष्ट भी कर सकता है क्योंकि अब इसका कोई यूज नहीं है इस ब्रीज की डेडलाइन को लेकर रेलवे बोड के सदस रूप नरायन सुनकर ने बताया कि पंबन ब्रीज का निर्मान कर फरवी 2024 तक पूरा हो जाएगा नरायन सुनकर ने नए पंबन ब्रीज के कंसेक्शन कारियों का निर्चन किया उन्होंने रामिस्वरम धनुस कोडी के खंड पर ट्रेक बिचाने के बारे में कहा कि इस प्रजेक्ट पर काम सुरू करने के लिए हमें राजसरकार से मंजूरी लेने की जुरुरत है मंजूरी मिलने के बाद भूमिय धिगरन का काम किया जाएगा और फिर ट्रेक बिचाने का काम सुरू होगा तो दुस्तो ये थी भारत के पहले वर्टिकल लिप्ट रेलवे ब्रिज की पूरी जनकारी दुस्तो ये भारत का पहला समंदोरी ब्रिज था जो की अब बंद हो चुका है और इसी के जगह पर भारत का पहला वर्टिकल लिप्ट रेलवे ब्रिज तयार कर लिया गया तो गैस अब ये काना गलत होगा कि भारत अब विकास नहीं कर रहा है भारत की जो इनफ्रास्टिक्चर है वो तयजी से विकास कर रही है चाहें वो रेलवे हो, पॉल्ट हो, एयरपोर्ट हो, एक्स्प्रेस बे हो भारत के हर इनफ्रास्टिक्चर को तयजी से बढ़ाया जा रहा है और लगातार नए नए परजेक्ट भी लॉंच किये जा रहा है तो दुस्तों आपको क्या लगता है फरबरी 2024 तक इसे पूरा कर लिये जाएगा आप अपने राइक कॉमेंड बॉक्स में जरू दीजिए और ऐसे इन लेटेस्ट अप्डेट के बारे में जानने के लिए मारे चैलेंज से जो जुड़िए नाव ठैंक्स पर वाजिंग दीज वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए जाएएगे